हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी दोस्त Radhika from Radhika Baker's channel. आज मैं आपको जो आ, केक दिखाने जा रही हूँ वो है pinata cake. Most trending cake है, सबको पसंद आता है और बच्चों का मोस्टली बहुत फेवरेट केक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम केक बनाना। बहुत ही अच्छा केक है। मैं टू टाइप्स में ये केक दिखा रही हूँ आपको। तो स्टार्ट कर, करते हैं हम केक बनाना। यहाँ पे मैंने मोर्डे का डार्क कंपाउंड लिया है, यहाँ पे मैंने सिलिकॉन मोल्ड लिया है और चॉकलेट को मैंने ऑलरेडी मेल्ट करके रख दिया था। ओके, तो ये जो सिलिको सिलिकॉन का मोल्ड है ये हम ले लेते हैं और इसके अंदर ये जो हमारा मेल्टेड चॉकलेट है ये हम पोर कर देते हैं। ओके, तो मैंने ये जो चॉकलेट है पोर कर दिया है और हम इक्वली सब जगह पे ये जो चॉकलेट है स्प्रेड करेंगे। ओके, तब तक जब ये हमारा मोल्ड कंप्लीट करते करते मैं थोड़े सा थोड़ी सी मेरे जो क्लासेस होते हैं उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दूंगी। यहाँ पे मेरे क्लास थाना में होते हैं और हमारे जो क्लासेस होते हैं वो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों होते हैं। ओके, ऑन अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस करना है तो मैं मेरा नंबर जो है डिस्क्रिप्शन में बॉक्स दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, आप हमें डायरेक्टली व्हाट्सअप कर सकते हो। दोनों क्लासेस के लिए ऑनलाइन ऑफलाइन के लिए बुकिंग स्टार्ट है। हमारे पास sixty plus variety of courses available है जिसमें वेज नॉन वेज दोनों क्लासेस अवेलेबल है। ओके, और हमारे पास बेसिक्स टू एडवांस बेकरी की क्लासेस है। ट्वेंटी फाइव जो क्लासेस है वो बेकरी से रिलेटेड क्लासेस है, जो कि कुकीज़ है, बहुत सारे मतलब टी टाइम केक्स है, ब्राउनीज, सो मेनी क्लासेस हमारे पास अवेलेबल है। इंग्लिश का क्लासेस अवेलेबल है। ओके, तो इसमें से कोई भी क्लासेस आपको करना है तो आप हमें डायरेक्टली व्हाट्सअप कर सकते हो। ये जो क्लासेस है ये प्रोफेशनल लेवल पे क्लासेस है, आप इससे कोई भी आपका फूड बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। ओके, यहाँ पे मेरा जो चॉकलेट है ये मैंने फ्रिज में रख दिया था, ये सेट हो चुका है और मैं सेकेंड लेयर यहाँ पे लगा रही हूँ। ओके, तो अगेन मैं चॉकलेट को पोर कर रही हूँ, इक्वली मैं सब जगह का स्प्रेड कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने जो मेरे पिनाटा के सिलिकॉन मोल्ड है वो जो उनके जो कॉर्नर होते हैं उसको आपको अच्छे से फील करना है ताकि जब आप चॉकलेट मोल्ड से बाहर निकालोगे तो ये टूटेगा नहीं। सेकेंड लेयर भी देने का रीज़न यही है कि चॉकलेट आपका टूटेगा नहीं, बाहर नहीं। सिलिकॉन मोल्ड से अगर आप चॉकलेट निकालोगे तो वो टूटेगा नहीं। ओके, अगेन मैं इसको फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। ओके, ये अच्छे से मैंने चॉकलेट को लगा दिया है और जो ऊपर का जो है एक्स्ट्रा चॉकलेट जो है उसको आपको नाइफ़ की हेल्प से निकाल देना है, नहीं तो फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी आपकी। ओके, तो अगेन मैं इसको फ्रिज में सेट करने के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पे ये जो मोल्ड है वो कंप्लीट हो चुका है। अगेन मैं फ्रिज में छोड़ दूँगी इसको। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी का केक में केक में बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने केक का स्पॉन्ज लिया है। सबसे पहले तो मैंने चॉकलेट गनाश को रेडी करके रखा था, चॉकलेट ट्रफल सॉरी। तो ये ये थोड़ा इसको मैं ऑलरेडी मैंने रेडी करके रख दिया था। यहाँ पे आपको केक को शुगर सिरप से सोक करना है एंड गनाश से कवर करना है केक को। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो होती है, आपको गनाश कैसे, परफेक्ट गनाश कैसे बनाना है, मिल्क का गनाश, वाइट चॉकलेट का गनाश, सो मैनी थिंग आपको मतलब मेरे हमारे पास आ, जिनको ज़ीरो नॉलेज है उनके लिए एक अलग से क्लास है, एक second first level, second level, third level, ऐसे हमारे पास क्लासेस अवेलेबल है। तो उसमें हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको नॉलेज देते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है। ओके, तो ये सेकेंड लेयर एंड अगेन मैं चीनी से केक को सोक कर रही हूँ और गना से कवर कर रही हूँ। ओके, और हमारे पास जो basic to advance cake class है, वहाँ पे मैं आपको जिनको ज़ीरो नॉलेज है, जिनको कुछ भी नॉलेज नहीं है केक का, उनके लिए मैंने ये क्लास जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया है। वहाँ पे मैं आपको बेसिक स्पॉन्ज जो रहते हैं वहाँ पे मैं आपको एग स्पॉन्ज पे दिखाऊंगी, एगलेस भी दिखाऊंगी, एगलेस फ्रॉम स्क्रैच से कैसे बनाते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और उसके बाद मैं आपको फ्रॉम फ्रॉम स्क्रैच के बाद मैं आपको मार्केट में कैसा मार्केट में कैसा स्पॉन्ज बनाते हैं, मार्केट में एक वर्क कैसे कर चलता है, ये सब का नॉलेज मैं आपको दे दूँगी। ओके, तो चलते हैं हम हमारे केक की तरफ। हाँ, यहाँ पे मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है। व्हिपिंग क्रीम में मैंने मास्टर शेफ का जेल कलर यूज़ किया है, मिक्स कर रही हूँ मैं यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने एक्चुअली मेरा ये जो केक था, ये कस्टमर के रिक्वेस्ट पे मैं बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने पिंक कलर लिया है। पिंक कलर से मैं इनसाइड का जो केक है वो कवर कर रही हूँ, क्योंकि कस्टमर को जो पिनाटा के अंदर का जो केक चाहिए था वो पिंक कलर में चाहिए था। ओके, और सेकंड वाला जो चाहिए था वो ब्लू कलर में चाहिए था। तो मैं यहाँ पे पिंक कलर से मैं केक को कवर कर रही हूँ। ओके गाइज, ये केक बहुत इजी है, बहुत ही मतलब घर झटके पट आप घर पे इसको बना सकते हो अगर आपके पास ऑल मटेरियल अवेलेबल है। और ये जो बेकरी का, अगर आप हमसे बेकरी के कोर्स करते हो तो आप बहुत ईज़िली से खुद का बिजनेस स्टार्ट कर, कर सकते हो without any investment, without any मतलब कुछ भी आपको बेकरी का, अगर बेकरी के basic to advance cake class के लिए आपको कुछ भी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, यहाँ पे मैंने सिलिकॉन मोल्ड लिया है, सेट हो चुका है ये। ये जो चॉकलेट है अच्छे से पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए मैंने अगेन रखा था, तो सेकेंड लेयर में हमारा यहाँ पे सेट हो चुका है। ओके, तो इसको मैं निकाल रही हूँ गाइज। ये बहुत अच्छे तरह से के स्टार्टिंग आपको ऊपर से करनी है, बहुत लाइट हाथ से आपको ये जो मोल्ड है वो निकालना है, नहीं तो आपको ये जो आपने मेहनत की है ये पूरा मतलब वेस्ट जा सकती है, क्योंकि मोल्ड जो है वो चॉकलेट जो है टूट सकती है। बहुत नाजुक हाथ से आपको ये काम करना है। ओके, तो ये मैंने मोल्ड जो है, चॉकलेट जो है मोल्ड से निकाल दिया है। And see the finishing of this chocolate, कितना शाइन कर रहा है ये, परफेक्ट। ओके, तो ये जो चॉकलेट है हम इसके ऊपर रख देंगे। ये मैं सिंपल डेकोरेशन कर रही हूँ, इसको मैं रिबन से कवर करने वाली हूँ। और ये ये जो पिनाटा का डेकोरेशन है वो आप आपके हिसाब से कर सकते हो। यहाँ पे आप, मैं यहाँ पे रिबन्स लगा रही हूँ और आप गुलाब के जो फूल है वो रख सकते हो, वाइट चॉकलेट से डेकोरेशन कर सकते हो, डस्ट से डस्ट से कर सकते हो। मैं यहाँ पे ओनली रिबन लगा रही हूँ एंड डस्ट जो है, डस्ट से ब्रश डस्ट ऊपर से मैं ओनली डस्ट लगा रही हूँ, गोल्डन डस्ट जो होती है वो लगा रही हूँ। ओके, तो आप अपने हिसाब से डेकोरेशन कर सकते हो। ओके, मैं यहाँ पे ये कस्टमर का रिक्वेस्ट था कि मुझे ऐसे ही चाहिए तो मैं ऐसा बना रही हूँ। ओके, चॉकलेट ये जो रिबन है मैंने डार्क कंपाउंड उसी में से मैंने जो चॉकलेट मेल्ट किया था वही डार्क कंपाउंड में ले रही हूँ।
और यहाँ पे मैंने रिबन को चिपका दिया है। गाइज़ यहाँ पे अगर आपको मेरा ये जो चैनल है, मेरे जो रेसिपीज़ होती है, मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ भी डाली है और यहाँ पे मैंने विपिंग क्रीम कैसे बीट करना है, लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। विपिंग क्रीम को कैसे बीट करना है वो भी मैंने वीडियो डाला है, तो आप वो जाके चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैंने गोल्डन डस्ट लिया है और ब्रश की ब्रश की हेल्प से मैं इसको सब जगह पे इक्वली स्प्रेड कर रही हूँ, ओके। तो आप अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और कमेंट करना ना भूलना, ओके। ताकि मैं नेक्स्ट टाइम और अच्छा मुझ हमें इनकरेज मिलता है। जब जब आप हमें लाइक्स देते हो, कमेंट्स करते हो, तो हमें इनकरेज मिलता है कि हाँ हमें और कुछ करना है और कुछ नया दिखाते हैं, ऐसे ऐसे लगता है। तो प्लीज़ गाइज़ मेरे चैनल को एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना, ओके। तो यहाँ पे मैं अगेन सेकंड मेथड आपको दिखा रही हूँ, सेकंड वाला केक दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, सिलिकॉन को मैं डस्ट लगा रही हूँ, golden dust and then chocolate pour कर रही हूँ। ऐसे भी कर सकते हो आप। ये कलर, ये जो मोल्ड है ना, ये मैं यहाँ पे मैं डार्क कंपाउंड यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे आप वाइट कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हो, ओके। वाइट कंपाउंड को आपको मेल्ट करना है एंड ऑयल बेस कलर जो रहते हैं वो डाल के आप कलर में भी आप pinata cake बना सकते हो, बहुत ईजी है, ओके। तो यहाँ पे मैंने अगेन वही सेम मेथड जो है मैं यूज़ कर रही हूँ। पहले वाले में केक में जो मेथड मैंने यूज़ की थी वही सेकंड केक वाले केक में भी यूज़ कर रही हूँ मैं। तो मैं यहाँ पे डबल डबल रिपीट नहीं करूँगी। अगेन मैंने चॉकलेट लगाया एंड शुगर सिरप से सोक कर रही हूँ एंड then ganache से मैं कवर कर रही हूँ, ओके। अगर गाइज अगर आपको परफेक्ट चॉकलेट गनाश कैसे बनाना है इसकी अगर आपको ये सीखना है तो कमेंट्स में भी हमें ज़रूर डालना कि हमें अगर आप अगर आपको हमसे कुछ सीखना है नया कुछ तो वो भी आप हमें बता दीजिए, कमेंट्स में ज़रूर डालना, मैं आपके रिक्वेस्ट ज़रूर कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी। यहाँ पे मैंने पिंक सॉरी ब्लू कलर से केक को कवर कर लिया है एंड यहाँ पे मैंने नूर का एट नंबर नोज़ल लिया है और डार्क चॉकलेट को मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया था, ओके।
चॉकलेट में, चॉकलेट का हम पाइपिंग में, में डाल देते हैं। इससे हम बॉर्डर निकालेंगे pinata cake के साइड्स में। ओके, ये जो केक है गाइस, मैंने आपके लिए ये वीडियो बहुत मेहनत से बनाया है। बहुत बच्चों मतलब घर का काम करते करते संभालते संभालते मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया, तो ये मेरे लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। स, मतलब सडनली मुझे ऑर्डर आया था तो ये मैंने वीडियो बना दिया है। ओके, तो ये मैंने यहाँ पे अगेन यहाँ पे हमारा जो चॉकलेट है ये सेट हो चुका है। हम केक ले लेते हैं और ये जो चॉकलेट का चॉकलेट है ये उसके ऊपर रख देते हैं। अगेन सीधा टेक्सचर कैसे आया है, यहाँ पे हम बॉर्डर्स निकालेंगे। और यहाँ पे मैं मेल्टेड चॉकलेट ले रही हूँ। चॉकलेट लेके मैं पिनाटा के ऊपर ड्रिजल करूँगी। यहाँ पे आप वाइट चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हो and some colourful sprinkle sprinkle जो होते हैं वो भी इसके केक के ऊपर आप डाल सकते हो। ओके, तो केक ले लेते हैं। चॉकलेट हम खाली लाइंस लगाएंगे, लाइंस निकालेंगे केक के ऊपर। ये वाइट चॉकलेट से करेंगे तो और भी अच्छा लगेगा। फ़िलहाल तो मेरे पास वाइट कंपाउंड नहीं था तो मैंने काम चला लिया डार्क कंपाउंड से ही। ओके, तो इसके ऊपर आपको golden and silver balls sprinkle करना है, बड़े-बड़े बॉल्स या तो फिर छोटे-छोटे फूल्स फॉन्डेंट के। बहुत सारे डेकोरेशन आप आपके, आपके आइडियाज़ से आप कर सकते हो। यहाँ पे ये जो केक है ये भी रेडी हो चुका है गाइस। गाइस अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है, ये जो रेसिपी है, ये जो केक है, ये मैंने आपको दिखाया है, ये पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। और मेरा फेसबुक पे भी पेज है Radhika Baker's करके, इंस्टा पे भी है, और हमें फॉलो करना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना ना भूले। ये जो केक है ये अभी फाइनली रेडी हो चुका है। ओके, तो ये, ये सेकंड वाला हमारा केक है, ये भी ये रेडी है। The final look ये ऐसा रिजल्ट है हमारे केक का। And thank you so much, thank you for watching, like, share and subscribe. Thank you.